आज की रेसिपी स्टफ़ मावा अनरसे, होली दिवाली की स्पेशल मिठाई जो कि थोड़े से इंग्रेडिएंट्स से बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनके तैयार हो जाती है और हम इसे घर पर ही बना सकते हैं। थोड़े से इंग्रेडिएंट्स से बनी ये अलग सी मिठाई सभी को बहुत पसंद आती है और इसे जब हम त्यौहार पर बनाते हैं तो त्यौहार की रौनक ही बढ़ जाती है। तो तो hello guys, welcome Indu vlog channel. तो आज की रेसिपी में आप देख रहे हैं मावा स्टफ्ड अनरसे जो कि हम Holi Special बना रहे हैं और आपको ये बहुत ही इजीली वे में मैं आपको बताऊंगी। इन्हें जब हम त्यौहार पर बनाते हैं तो त्यौहार की रौनक ही बढ़ जाती है और बार-बार मन करता है इन्हें बनाने का, क्योंकि ये है ही इतनी टेस्टी और देखने में जितनी लग रही है उतनी ही ये खाने। तो इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चावल लेने पड़ते हैं और चावल बासमती चावल साबुत वाले नहीं चाहिए हमें। जो खीर बनाने के काम में हम चावल लेते हैं वह चावल हमें लेने हैं जो छोटे-छोटे टुकड़ों में होते हैं। तो इसके लिए हम छोटे टुकड़े वाले चावल लेंगे जो हम खीर और खिचड़ी बनाने के काम में लेते हैं। तो इन चावल का आटा बनाना होता है इसके लिए हमें तो बाज़ार से जो आटा मिलता है चावल का उससे अनरसे अच्छे नहीं बनते। तो इसके लिए हमने दो कप चावल लिए और इनको ये छोटे-छोटे पीस वाले चावल है इसलिए ये जल्दी भीग के तैयार हो जाएंगे। तो इन्हें हमें सबसे पहले छान के और अच्छे से साफ़ करके इन्हें भिगोना पड़ेगा। यानी चावल को हमें तीन बारी वॉश करके और इन्हें पानी में भिगो के रखना है। पानी इनके ऊपर तक अच्छे से भीगना चाहिए और ये अड़तालीस घंटे तक हमें भिगोना है। हर बारह घंटे के बाद हमें इनका पानी चेंज करना है वॉश करके। गर्मी आगे आगे आ रही है तो हमें दिन में दो बार भी चेंज करना पड़ सकता है, नहीं तो एक बार तो ज़रूरी चाहिए, एक टाइम सुबह और एक टाइम शाम को। और जब अड़तालीस घंटे हो जाए तब हमें इनको हाथ से ऐसे मसल के देखना है कि पीस हमारे हाथ से मसले रहे हैं यानी सॉफ्ट हो रहे हैं। उसके बाद हमें इन्हें किसी छलनी में छान के और किसी कपड़े पर, सूती कपड़े पर इन्हें सुखा देना है हाथ से, हाथ से चला के, और पंखे के नीचे सुखाना है। इन्हें धूप में नहीं सुखाना क्योंकि धूप में चावल है वो कच्चे पड़ जाते हैं। और इन्हें हमें पूरा नहीं सुखाना, बस ऐसे देखना कि इनका पानी सूख जाए पंखे के नीचे, और बीच में दो तीन बार इनके बीच में हाथ घुमाते रहना है। और जब तक ये सूखते हैं तो इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लगभग आधे घंटे के लगभग ये सूख जाएगा। बिल्कुल ज़्यादा नहीं सुखाना हमें, क्योंकि ज़्यादा सुखाने के बाद ये इनका जो आटा अच्छे से नहीं बनेगा।
और जब ये आधे घंटे के बाद सूख गए तो हमें इस कपड़े पर से इकट्ठे करके और इन्हें, क्योंकि ये चावल हमें पूरे तो सुखाने नहीं, बस पानी पानी सुखाना था तो पंखे के नीचे आधे घंटे में सूख गए और इन्हें हमें कपड़े से किसी बर्तन में इकट्ठे कर लेने हैं। उसके बाद हमें इन्हें ग्राइंडर में ग्राइंड करके और इनका आटा बनाना है, क्योंकि इनके अंदर नमी है, पूरे से नहीं सूखा है, बस हाथ के पानी टच नहीं होना चाहिए जब इन्हें हाथ में लेते हैं। नमी है तो इनको हम पीसेंगे तो बारीक बारीक पीसेंगे, जैसा कि हमारा आटा होता है वैसे ही पीसना है ग्राइंडर में, और किसी छलनी में छान लेना है जैसे कि मैं छान रही हूँ। और जो मोटा मोटा दाना चावल का बचा है इसे दूसरे राउंड में हम काम में ले लेंगे और उसके साथ पीस लेंगे। थोड़ा बहुत जो बच गया है उसे हमें साइड में निकाल देना है, हटा देते हैं। और जो चावल का आटा है इसे हमें नाप लेना है, कुछ भी मेजरमेंट ले सकते हैं, कप या बाउल कुछ भी। बस दो कप मेरे पास ये दो से थोड़ी कम है, तो दो कप चावल के अंदर हमें एक बाउल ली है मैंने जैसे, तो मेरे पास दो बाउल अगर हमारे पास आटा है तो उसमें एक बाउल हमें इसमें पीसी हुई चीनी लेनी है, बूरा चीनी यानी चीनी का पाउडर, तो उसे भी हमें छान लेना है और इसे छान के ही काम में लेना है। अगर हम छान के काम नहीं लेंगे तो चीनी की वो डलियाँ सी है वो भी सही नहीं रहेगी। और ये पीसी हुई चीनी को भी हम छान लेंगे और इसके साथ ही छान लेंगे। इसका मेज़रमेंट ये है कि जितना हमारा चावल का आटा है उससे आधी चीनी लेनी है। दो कप चावल का आटा तो एक कप चीनी। और फिर हम इन्हें मिक्स कर लेंगे, अच्छे से इनको मिला लेते हैं। तो इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमें इनको गूंथना है, यानी मिलाने के लिए हमें, गूंथने के लिए हमें दूध लेना है। तो दूध को हम एक अलग बाउल में ले लेंगे और इसको टीस्पून से हम डाल डाल के इसको गूंथेंगे। पहले दो टीस्पून दूध डाल लेते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, गूंथते हैं, क्योंकि इसके अंदर बूरा चीनी है उसकी भी दूध से वो भी पिघलेगी और ये हमारा चावल का आटा है इसमें भी नमी है, ज़्यादा दूध नहीं डालना, नहीं तो फिर हमारे ये सेट नहीं आएगा। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है। फिर ज़रूरत पड़ती है हमें, थोड़ा सा खुश्क लग रहा है, एक टीस्पून हमने दूध और लिया तो तीन टीस्पून दूध से धीरे धीरे करके मिक्स करना है और अच्छे से मिक्स करना है। तीसरी टीस्पून हमने दूध डाला और इसको फिर अच्छे से मिक्स कर लिया और ये लगभग हमारा डो है जो तैयार हो जाता है, क्योंकि हो जाए तो हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा में चावल का आटा रखना है, उसको हम मिक्स करके और इसको सेट कर लेंगे। अगर हमारे पास चावल का आटा नहीं हुआ तो हमें प्रॉब्लम हो जाएगी अगर डो पतला हो गया तो, इसलिए हमें दूध को संभल के डालना है, जल्दबाजी में एकदम से ज़्यादा नहीं डालना, टीस्पून से ही डाली को हम टेढ़ी करके डालेंगे तो ज़्यादा डल जाएगा, इस बात का हमें खास ध्यान रखना है। और चीनी का भी हमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा चीनी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा मीठे से भी नहीं टेस्टी लगेंगे। इसलिए अब ये हमारा डो लगभग तैयार हो चुका है, तो इसको हमें कम से कम पाँच घंटे के लिए ढक के रख देते हैं, पाँच के रख देते हैं, पाँच घंटे, सात घंटे, या हम चाहें तो रात भर के लिए भी रख सकते हैं, अगले दिन भी हम इसे बना सकते हैं। तो मैंने इसे कम से कम मेरे को हो गई है पाँच सात घंटे, सात घंटे के लगभग, और आटा हमारा एकदम से सेट हो गया है। तो अब हम अनारसे बनाएंगे। इनको भरने के लिए मावा की स्टफिंग तैयार करेंगे। तो आप चाहे तो मार्केट से मावा भी ले सकते हैं या घर पर भी तैयार कर सकते हैं। आधे किलो दूध में फटाफट बन जाता है। बस सौ ग्राम मावा चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। और मावा हमें चाहिए मार्केट से भी ले सकते हैं। और इसमें चार छोटी इलायची मैंने तो साबुत डाली, आप चाहे तो इसका पाउडर बना के भी डाल सकते हैं। और एक टेबलस्पून इसमें शुगर पाउडर यानी कि बूरा चीनी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। चाहे तो आप ड्राई फ्रूट भी ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट से हमें दिक्कत आ सकती है, अनारसे फटने का डर रहेगा। और इसके साथ हमें अनारसे के ऊपर लगाने के लिए चाहिए सफ़ेद तिल, या चाहे तो हम खसखस भी यूज कर सकते हैं। तो अब हम कढ़ाई में घी रख दिया है गर्म होने के लिए मीडियम लो फ्लेम पर। जब घी गर्म हो जाए तो बिल्कुल लो फ्लेम पर कर देना है। और अब हम बनाएंगे अनारसे। तो इसके लिए हमें हमारा मावा भी स्टफिंग तैयार हो गई है और हमारा मावा हमारा तैयार हो चुका है और हमारी ये डो भी हमारा तैयार है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले हाथ पर लगाना है थोड़ा सा घी, क्योंकि ये हाथ पर चिपकेगा। तो हाथ के घी लगा के और चम्मच से हमने डो ले लिया और इसको हाथ पर लगा के गोल पेड़ा सा बनाया और इसको थोड़ा प्याली की तरह शेप देंगे। इसके अंदर हम मावा भरेंगे। मावा हमें थोड़ा थोड़ा ही भरना है, आधी चम्मच के लगभग बहुत है। अगर बहुत ज़्यादा हमने मावा भर दिया तो ये हमारे फट जाएंगे।
और इसको फिर हम दूसरे हाथ पर भी थोड़ा सा घी लगा के और इसको अच्छे से गोल गोल तैयार करेंगे। गोला अच्छे से बन गया। तो डो हमारा परफेक्ट होना चाहिए। अगर पतला है तो भी हमारे सेट नहीं आएगा, अगर खुश्क है तो भी ये चटकेगा। तो इसके लिए हमें डो पर ध्यान देना है। अगर खुश्क लग रहा है तो इसको थोड़ा सा हमें सेट कर लेना चाहिए बनाने से पहले। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टेंशन नहीं लेना। जैसा कि वीडियो में दिखा रही हूँ, ये मेरा परफेक्ट है, कहीं भी ऑफ कैमरे कुछ नहीं किया गया है। तो इसके साथ ही हमने जो मैंने तिल ले रखे हैं अलग से प्लेट में, उसमें इनको डीप कर लेंगे अच्छे से। और फिर हम घी चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा डो डाल के। घी हमारा अच्छे से गर्म है, इसको हम अलग कर देंगे। तो अब हमारा जो अनरसा है वो हमने अच्छे से भर के और तिल में हमने इसे डीप कर लिया है। तो अब इसे धीरे से घी में रख देंगे, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं, कहीं घी उछल ना जाए, ये भी हमें ध्यान रखना है, नहीं तो ये हमारे हाथ और फेस को भी दिक्कत हो सकती है। जब ये एक साइड से अच्छे से सुनहरी हो जाए तो इसकी इसकी साइड है जो ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे धीरे धीरे हम इसे फ्राई करेंगे। तो अब हमारा अनरसा है वो अच्छे से फूल गया है। इसकी साइड हमें दो एक बारी, दो बारी, तीन बारी ट्रांसफ़र करते हुए धीरे धीरे लो फ्लेम में घी है तो ये अच्छे से अंदर और बाहर से पक जाएगा। अगर हमारी लो, मीडियम या हाई हुई, घी ज़्यादा गर्म हुआ तो ये बाहर से तो पक जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे, इसलिए हमें लो फ्लेम पर बनाना है। और ये अनरसे ये ज़्यादा घी नहीं सोखते और अच्छे से पक जाते हैं। जब ये दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन हो जाए तब हमें इन्हें बाहर निकालना है। बाहर निकालते टाइम या इनकी साइड चेंज करते टाइम हमें कोई स्पून की हेल्प भी ले सकते हैं। और जैसे ही ये तिल इनसे छूट रहे हैं, घी में जो हमारे को दिख रहे हैं, इनको हम अलग से निकाल सकते हैं किसी भी छलनी की हेल्प से या जर की हेल्प से। और इन तिल को हम वापस इन्हीं डो वाले बर्तन में डाल सकते हैं, तो हमें अगला अनरसा तैयार करने में ये हमारे तिल काम आ जाएगा। तो इस तरह से हमारे अनरसे ये फटाफट रेडी हो जाएंगे। हो गए हैं अनरसे हमारे अच्छे से तैयार हो गए हैं। बहुत ज़्यादा इसमें मावा नहीं भरना, नहीं तो अनरसा है जो फट जाएगा। अगर अनरसे फट गए तो ये उस साइड ब्लैक ब्लैक हो जाएंगे। तो इस तरह से हमारे अनरसे है वो तैयार हो गए हैं। तो हमारा मावा और तिल हमें बराबर काम आ गए हैं, बस थोड़ा सा मावा बच गया है, थोड़े से तिल, लेकिन कोई बात नहीं, बच गए तो। तो ये लीजिए हमारे मावा स्टफ्ड अनरसे है वो तैयार हो चुके हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
मेरे अंदर से लगभग बन के रेडी हो गए हैं और आपको कैसे लगेंगे मेरे को कमेंट ज़रूर कराना। जो रियल में है, जो मेरा वीडियो में बना हुआ है वही रियल में है। कोई ऑफ़ कैमरा अलग से इसमें चेंजिंग नहीं की गई है। कुछ वीडियोज़ में ऐसा होता है कि जो हम देखते हैं वैसा अगर हम बनाएँ तो नहीं बनते। इसका मतलब यही होता है कि या तो कुछ ना कुछ बात को साइलेंट रखा जाता है और या फिर कोई ऑफ़ कैमरा उसमें थोड़ा चेंजिंग की हुई होती है। लेकिन मेरी रेसिपी में ऐसा कुछ नहीं होगा। तो आपको कैसे लगेंगे, आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना।